जय हिंद साथियों। तो SSC CHSL का अगर आप प्रीवियस ईयर का कट ऑफ देखेंगे, चाहे वो प्री का या फिर मेंस का, उसका कट ऑफ हाई जाता है। भले ही किसी वर्ष थोड़ी सी वैकेंसी ज़्यादा आ जाए, फिर भी इसका कट ऑफ हाई ही रहता है। इसका कारण एक ही है, पर सीट पर कंपटीशन। क्योंकि इसमें इतने फॉर्म आते हैं कि पर सीट पर कंपटीशन, अर्थात एक सीट पर जितने अभ्यर्थी फाइट करने होते हैं वो संख्या बहुत ही ज़्यादा होती है। तो पर सीट कंपटीशन इसमें बहुत ही ज़्यादा होता है। चाहे हम किसी भी भर्ती से तुलना करें तो इसमें पर सीट कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा होता है, क्योंकि फॉर्म सबसे हाईएस्ट आता है और वैकेंसी लगभग 4000 मैक्सिमम होती है। 2022 में 4500 आई थी, किंतु इस बार भी अच्छी खासी वैकेंसी है, सैंतीस सौ वैकेंसी है। और देखिए, इसमें फॉर्म ज़्यादा आने से इसका अर्थ ये नहीं है कि इसमें बहुत ही कंपटीशन रहेगा, क्योंकि एसएससी का फॉर्म मैक्सिमम लोग अप्लाई कर देते हैं, केवल सौ रुपये फीस लगता है। एससी एसटी का फीस भी नहीं लगता। एससी एसटी के तो जितने भी कैंडिडेट है वो तो हर एक भर्ती का फॉर्म ज़रूर भरते होंगे, क्योंकि उन्हें कोई फीस नहीं देना है, बस डायरेक्ट अपना फ़ोन उठाएंगे, रजिस्ट्रेशन आईडी डालेंगे, फॉर्म सबमिट कर देंगे, क्योंकि बाद में अगर एग्जाम देना होगा तो दे देंगे, नहीं तो नहीं देंगे। तो इसलिए फॉर्म की संख्या देखकर आपको परेशान नहीं होना है, क्योंकि देखिए ओवरऑल जो ट्वेल्थ पास, आप ये मान सकते हैं कि ट्वेल्थ पास जो तैयारी कर रहे हैं, अगर ट्वेल्थ पास वैकेंसी आई फिर तो फॉर्म तीस लाख के आसपास जाना ही है। अगर टेंथ पास वैकेंसी आई फिर जो फॉर्म है वो पचास लाख के आसपास जाना है। ये एक नियम है, आप कह सकते हैं ये एक नियम ही है, क्योंकि इतने अराउंड इतने अभ्यर्थी जो है वो तैयारी कर रहे हैं जो कि टेंथ या फिर ट्वेल्थ पास है। क्योंकि देखिए ट्वेल्थ पास वैकेंसी एक दिल्ली पुलिस की आई थी, उसमें भी लगभग अट्ठाईस लाख फॉर्म थे। तो आप कह सकते हैं कि लगभग तीस लाख अभ्यर्थी ट्वेल्थ पास हैं जो कि तैयारी कर रहे हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी में फॉर्म अप्लाई करते हैं। तो फॉर्म से आप डरिएगा नहीं, इसमें जो है पढ़ने वाले बहुत ही कम अभ्यर्थी होते हैं। अब मैं ओवरऑल यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि कितने फॉर्म पढ़ते हैं हर बार, इस बार कितने फॉर्म पढ़े तो उसके बारे में भी बात कर लेंगे। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप इसकी तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए बेस्ट प्रैक्टिस PYQ के बेस पर एक डायरेक्ट सॉल्व पेपर के बारे में बात करें तो आपको चक्षु प्रकाशन की मिल जाती है। ये बुक स्पेशल लेटेस्ट पैटर्न पर तैयार की गई है और जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है उन सभी को इस बुक में कवर किया गया है। और देखिए इसमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस सेट दिए गए हैं और प्रीवियस ईयर के बेस पर चैप्टर वाइज, जैसे कोई एक चैप्टर हो गया तो उसी से रिलेटेड जितने भी प्रीवियस ईयर प्रश्न आए हुए हैं उसी के बेस पर यहाँ पर चैप्टर वाइज कवर किया गया है। और इसमें नीचे जो है सोल्यूशन के साथ कंप्लीट एक्सप्लेनेशन भी दिया गया है। यहाँ पर उससे रिलेटेड जो और भी प्रश्न बन सकते हैं उन सभी को कवर किया गया है। तो यहाँ पर देखिए, जैसे ये कोई चैप्टर हो गया उससे रिलेटेड जितने भी आपके एग्जाम में प्रश्न बने हैं या फिर बन सकते हैं उसी से रिलेटेड प्रैक्टिस दी गई है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे तो ही आप समझ पाएंगे कि किस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं और मैक्सिमम प्रीवियस ईयर ही रिपीट होते हैं। तो यहाँ पर सभी प्रीवियस ईयर भी कवर किया गया है, जहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चंस आपके एग्जाम में देखने को मिल जाएंगे और सोल्यूशन विथ एक्सप्लेनेशन के साथ इसमें दिया गया है। तो इसके जरिए आप अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं। बहुत ही मिनिमम प्राइस पर ये previous year best solve paper आपको मिल जाएगा। बाई करने का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
इसे आप ऑनलाइन AMAZON फ्लिपकार्ट से मंगा सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप इसे ऑर्डर कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, हम बात करते हैं 2022 के बारे में। 2022 में टोटल कितने फॉर्म अप्लाई हुए थे उसको अगर आप देखेंगे तो 2022 में बत्तीस लाख पैंतीस हज़ार लगभग फॉर्म अप्लाई हुए थे। आप मान सकते हैं कि बत्तीस लाख फॉर्म अप्लाई हुए थे। और अगर आप पर सीट कंपटीशन देखेंगे तो लगभग 800 प्लस ही जाएगा पर सीट कंपटीशन, और वही कंपटीशन पर सीट पर इस बार भी उतना ही रहने वाला है, लगभग 811 इस बार भी रहने वाला है। क्योंकि यहाँ पर देखिए 2022 में इतने फॉर्म अप्लाई हुए थे, अगर 23 में देखें तो 23 में भी लगभग सेम डेटा था, देख सकते हैं बत्तीस लाख सत्रह हज़ार और 22 में बत्तीस लाख पैंतीस हज़ार, तो ज़्यादा डिफरेंस नहीं आता। लगभग बत्तीस लाख के आसपास ही SSC CHSL में फॉर्म अप्लाई होते हैं हर साल। अगर आप कोई भी डेटा उठा के देखेंगे तो लगभग बत्तीस लाख के आसपास ही इसमें फॉर्म अप्लाई होते हैं। तो देखिए इस बार भी उतना ही होंगे, हालांकि इस बार का एग्जैक्ट डेटा नहीं है, किंतु इतना हर बार होते हैं। और आप एग्जैक्ट डेटा लेके करेंगे क्या, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि उतने पर आपका कंपटीशन होगा। आपका कंपटीशन तो केवल दो से तीन लाख में ही होने वाला है, इतनी तो भीड़ होती है। तो आप ये कह सकते हैं कि बत्तीस लाख इस बार भी फॉर्म आने वाले हैं। अब आरटीआई लगा के हम उसका एग्जैक्ट डेटा ले तो उससे कोई मतलब नहीं होने वाला है। आपको यहाँ पर काउंट करना है पर सीट पर कंपटीशन, और पर सीट पर कंपटीशन भी इतना पर भी आपको घबराना नहीं है कि 800 पर एक अभ्यर्थी का सिलेक्शन होगा, क्योंकि देखिए 32 लाख फॉर्म आए हैं और इस बार जो लगभग वैकेंसी है सैंतीस सौ वैकेंसी है। तो ओवरऑल अगर आप देखा जाए तो 800 प्लस जो है पर सीट पर कंपटीशन होगा, अर्थात 800 लोगों में से केवल एक लोग का सिलेक्शन होगा, बाकी सात सौ निन्यानवे लोग बाहर हो जाएंगे। और इतने जो है इसमें तो बहुत सारे लोग एग्ज़ाम ही देने नहीं जाते, और जो ज़्यादा से ज़्यादा कंपटीशन होता है दो से तीन लाख अभ्यर्थियों के बीच होता है, जो कि रियल में इसकी तैयारी करके एग्ज़ाम देने गए होते हैं। बाकी जो अच्छे से तैयारी करता है उसका तो सिलेक्शन हो ही जाता है, किंतु पर सीट पर कंपटीशन ज़्यादा होता है तो इसलिए इसका कटा भी हाई ही जाता है। तो चलिए आगे का जो कुछ भी अपडेट आएगा हम आपको इन्फॉर्म करेंगे। आप इस बार भी यही समझ लीजिए SSC CHSL 2024 में बत्तीस लाख प्लस ही फॉर्म अप्लाई हुए हैं, तो इसलिए आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं, क्योंकि हर बार का यही डेटा है, आप कोई भी डेटा देख लीजिएगा, और इतना कंपटीशन लगभग हर बार होता है। चलिए बाकी कोई डाउट है कमेंट कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।